Good evening students, welcome to my YouTube channel mathematics with avi garg. Students, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम स्टूडेंट्स कुछ बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। मैंने आज का टॉपिक लिया है don't make such a mistake. इस टाइप की आपको गलतियाँ नहीं करनी है। यदि आप करते हो तो प्लीज़ मैं आपको बता रही हूँ उनका कंसेप्ट, उनके बारे में, आज के बाद वो गलतियाँ स्टूडेंट्स मत करना, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपना लेक्चर। तो देखो एग्जाम्पल से बताते हैं हम आपको, integral का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। उसमें मैं आपको बताऊंगी क्या गलतियां स्टूडेंट्स करते हैं। तो एग्जाम्पल आपने ले लिया, आपको इंटीग्रेट करना है एक्स क्यूब साइन एक्स की पावर फोर प्लस वन, ठीक है। इसको आपने इंटीग्रेट करना है एक्स के रेस्पेक्ट में, ठीक है। इसको आपने इंटीग्रेट करना है, तो आप इसका इंटीग्रेट कैसे करेंगे, एक्स की पावर फोर प्लस वन को टी मानकर। बस यही सब चीज़ मैं आपको सिखाऊंगी। यहाँ पर एक्स की पावर फोर प्लस वन को आपने माना टी, ठीक है। यहाँ आप कर रहे हैं differentiate, यही हमारा आज का मेन टॉपिक है। ये तो सिर्फ हमने एग्जाम्पल लिया है, जो मैं यहाँ समझाऊंगी ना वो हमारा आज का मेन टॉपिक है। इसको आप कर रहे हैं differentiate. मैंने यहाँ सिर्फ differentiate लिखा है, मैंने ऐसा तो नहीं लिखा ना कि differentiate with respect to x, x के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, फिर ऐसा लिखा कि टी के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, ठीक है। ये दोनों चीज़ मैंने नहीं लिखी, मैंने क्या लिखी है, सिर्फ differentiate कर रहे हैं हम। क्यों मैंने ये चीज़ लिखी है, क्योंकि यहाँ देखो x का फंक्शन है, x की पावर फोर प्लस वन है, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, t, यहाँ t का फंक्शन है। तो आप लिखते हो differentiate with respect to x, तो ये तभी लिखो जब दोनों तरफ x का फंक्शन हो, ठीक है, या फिर t लिखते हो तो तभी लिखो जब दोनों तरफ t का फंक्शन हो। आप differentiate with respect to x नहीं लिख सकते जब एक तरफ तो x का फंक्शन है और एक तरफ t का। कई स्टूडेंट्स ऐसा लिखते हैं, ठीक है, ये ना लिख के ये लिखते हैं, ठीक है। अब देखो वो गलती क्या करते हैं, यहाँ पर x की power four plus one is equal to t लिखा और फिर लिखते हैं differentiate कर रहे हैं हम विद रेस्पेक्ट टू एक्स। इसके differentiate वो कैसे करते हैं, पहले तो पावर का करते हैं, एक्स की power n d by d x, इसका क्या होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ठीक है। ये फॉर्मूला तो आप लोगों को पता होगा। तो एक्स की पावर फोर का क्या हो जाएगा इस फॉर्मूले से, four x four minus one यानी कि three, so four x cube, x की पावर फोर का, ठीक है। पावर का कर दिया, अब करना है आपको एक्स का, तो क्या होगा d x upon d x, d by d x, और एक्स का करना है सो एक्स लिख दिया, ठीक है, ठीक है, इसका कंप्लीट हो गया। प्लस अब करना है वन का, वन का क्या होता है जीरो, मैं आपको बता चुकी हूँ पहले कांस्टेंट टर्म का जीरो क्यों आता है, इंटीग्रेशन कैसे आता है, यदि आपने नहीं देखा है तो देखो मैं दोबारा बता देती हूँ स्टूडेंट्स। जैसे यहाँ वन है तो आपने इसको करना है differentiate एक्स के रेस्पेक्ट में, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स आप ये लेके चल रहे हो, तो क्या आप इसको लिख सकते हो d by d x, x की पावर जीरो, बिल्कुल लिख सकते हैं, एक्स की पावर जीरो की वैल्यू वन होती है, तो एक्स की पावर जीरो का आप इस फॉर्मूले से कर दो, तो क्या आएगा इस फॉर्मूले से, पावर आगे आ जाती है, सो जीरो इंटू एक्स की पावर जीरो माइनस वन, ये जीरो से मल्टीप्लाई हो रही है स्टूडेंट्स, ठीक है। इसका मतलब क्या है, zero. So d by d x one कितना आ गया, जीरो, यानी कि वन का आपको differentiate करा, वैल्यू आ गई जीरो। यहाँ सिर्फ वन के लिए नहीं है, फाइव टू थ्री कुछ भी होता तब भी जीरो ही आता है। क्यों? तो यहाँ मान लो डी बाई डी एक्स और फाइव है, ठीक है, तो आप इसको क्या ये नहीं लिख सकते d by d x one into five, बिल्कुल लिख सकते हो, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। अब फाइव कांस्टेंट है, इसको तो ले लो बाहर, और अंदर क्या चाहिएगा डी बाई डी एक्स और वन, और d by d x one की वैल्यू तो आपने अभी निकाली है जीरो, तो ये क्या आ जाएगा फाइव इंटू जीरो यानी कि जीरो। तो फर्क नहीं पड़ता यहाँ पर क्या वैल्यू है, अगर कांस्टेंट है तो उसका differentiation जीरो होता है, ठीक है। पहली बात तो ये समझिए। तो यहाँ पर इसका differentiation क्या हो जाएगा, जीरो इज इक्वल टू, आप क्या कह रहे हो यहाँ differentiate with respect to x, so t का क्या हो जाएगा d t by d x, x के रेस्पेक्ट में कर रहे हो differentiation, इसका मतलब डी बाई डी एक्स किसका करना है, टी का, तो हमने यहाँ टी लिख दिया, ठीक है। जो ये स्टूडेंट्स हम डी बाई डी एक्स लिखते हैं ये होता क्या है, ये एक ऑपरेटर है, डिफरेंशियल ऑपरेटर, ठीक है। क्या है हमारा डिफरेंशियल ऑपरेटर। आप differentiate ही तो कर रहे हो ना, यहाँ आपने एक्स को करा एक्स के रेस्पेक्ट में, यहाँ आपने किसको करा एक्स की पावर फोर को करा, तो ये क्या है, एक डिफरेंशियल ऑपरेटर है, ठीक है। तो ये पूरी एक टर्म है, आप इसको तोड़ तो नहीं सकते ना, जैसे एक्स है, ठीक है, तो क्या आप इसको बीच में से काट सकते हो कि ऊपर वाला एक्स लाइक कुछ ऐसे बना दिया, अच्छा इस तरह का तो बना भी नहीं, ये क्या ऐसे बना दिया क्या, और फिर नीचे वाला कुछ ऐसे, मतलब ऐसा तो नहीं कर सकते ना। समझने की बात यह है, जैसे कोई ए अल्फ़ाबेट है, क्या आप इसको यहाँ से बीच में से ब्रेक कर सकते हो, ऊपर का पार्ट ये हो गया, नीचे का पार्ट ये हो गया, इसका कोई एग्जिस्टेंस है नहीं है, ठीक है। ये नीचे का पार्ट ऊपर का पार्ट मिक्स करके ही ए बना है एक अल्फ़ाबेट का, ठीक है। तो ऐसे ही डी बाई डी एक्स है, आप इसको तोड़ नहीं सकते कि आप इसको कह दो डी तो ऊपर फेंक दिया डी एक्स नीचे, इसको आप ब्रेक नहीं कर सकते, ये एक साथ ही रहेगा, डिफरेंशियल ऑपरेटर है पूरा, ठीक है। यहाँ स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, यहाँ students four x cube d x by d x, इसका वैल्यू तो वन आ गया, प्लस ये तो जीरो, इसको छोड़ो, इक्वल टू में d t by d x, ठीक है। अब यहाँ स्टूडेंट्स गलती करते हैं कि फोर एक्स क्यूब और डी एक्स को इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, d x is equal to d t, ठीक है। बस मैं यही चीज़ समझाना चाह रही हूँ यहाँ पर कि आप ऐसे मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, जैसा कि मैंने अभी बोला, आप इन दोनों को तोड़ नहीं सकते, ब्रेक नहीं कर सकते, ये पूरा एक ऑपरेटर है, पूरा एक ऑपरेटर है डी बाई डी एक्स। आपने डी को तो टी के साथ रख लिया और डी एक्स को इधर मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसा नहीं कर सकते, ये गलत है, ठीक है। आप ऐसा नहीं कर सकते स्टूडेंट्स, ये गलत है।
ठीक है, इसलिए मैं बोल रही हूँ यहाँ differentiate with respect to x नहीं लिखना। आप differentiate लिखोगे ना तो क्या वैल्यू आएगी, तो बिल्कुल यही वैल्यू आएगी, differentiate करोगे। लेकिन वहाँ मैं आपको तरीका बताती हूँ करते कैसे हैं, इस तरह से मल्टीप्लाई करके ऐसे नहीं करते हैं, ठीक है। जैसे आप x upon y is equal to two है तो आप बिल्कुल लिख सकते हो यहाँ वाई को मल्टीप्लाई करके कि x is equal to two y. क्यों, ये एक अलग वेरिएबल हो गया, ये एक अलग वेरिएबल हो गया, मतलब यहाँ तो ये अलग अलग चीज़ है, ये पूरी एक चीज़ है, ठीक है। अब देखो मैं कह रही हूँ यहाँ सिर्फ लिखा करो differentiate, तो differentiate लिखोगे तो क्या होगा इसका, नीचे करते हैं x की power four plus one is equal to t, इसे आप कर रहे हैं differentiate. तो कैसे करेंगे, बिल्कुल जैसे पावर का करते हैं, पहले पावर का करेंगे, x की पावर फोर का क्या हो जाएगा फोर एक्स क्यूब, ठीक है। सेम फॉर्मूला ये जो हमने बताया था आपको x की पावर एन का, इस वाले फॉर्मूले से ये आपने कर लिया फोर एक्स क्यूब, ठीक है, पावर का हो गया। अब आपको करना है एक्स का, हमने यहाँ क्या लिखा है सिर्फ differentiate, तो यहाँ डी बाय डी एक्स नहीं आएगा। इसका मतलब क्या होता है, आप एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हो, यहाँ हमने ऐसा तो नहीं लिखा ना, तो यहाँ क्या आएगा डी एक्स ओनली, कि आप एक्स को differentiate कर रहे हो। ये चीज़ स्टूडेंट्स अगर आप स्कूल में हैं तो हो सकता है आपको नहीं बताई हो, बट जब आप कॉलेज लाइफ में आओगे, कॉलेज में आओगे तो स्टूडेंट्स ये चीज़ें वहाँ बताई जाती हैं, ठीक है। जब आपको अच्छे से और ज़्यादा क्लियर होगी, बट मैं चाहती हूँ अभी से ही आपको पता हो, इसलिए मैंने ये चीज़ें आपके साथ शेयर करी। सो एक्स की पावर फोर का फोर एक्स क्यूब और फिर एक्स का हो गया डी एक्स, और ये तो जीरो होना ही कांस्टेंट है, plus zero is equal to t का क्या हो जाएगा डी टी, ठीक है। सो यहाँ से क्या आ गया four x cube d x is equal to d t, ठीक है। बिल्कुल सेम चीज़ है, बट तरीका ये सही है करने का, ना कि ये कि आपने सिम ऐसे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। एक चीज़ समझ आई स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स एक चीज़ तो ये, और एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहती थी, इसी में फॉर्मूला होता है d by d x u dot v, आपने पढ़ा होगा डिफरेंशियल का फॉर्मूला। यदि दो फंक्शन एक्स के, यू भी एक्स का फंक्शन है, वी भी एक्स का फंक्शन है, मल्टीप्लाई में दे दे, तो हम इनको differentiate कैसे करते हैं, क्या होता है इसका formula, d by d x u dot v, u first को रखा, सेकंड को differentiate करा, ठीक है, प्लस we को रखा d u by d x. ये आप लोगों को फॉर्मूला पता होगा। बट जब यहाँ पर इस तरह का फंक्शन आ जाए यू डॉट वी वाला और हम सिर्फ differentiate लिख रहे हो, तो क्या हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे? नहीं, इस तरह से हम यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि ये तो एक्स के रेस्पेक्ट में बता रहा है। तो हम यहाँ क्या फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यदि यू डॉट वी की फॉर्म में दे देता है तो यहाँ हम यूज़ करेंगे d u dot v is equal to u को रखा डी वी प्लस वी को रखा डी यू, ठीक है। यहाँ एक्स का कोई रोल नहीं है।
स्टूडेंट्स यदि आप इस पे बेस क्वेश्चन करना चाहते हैं तो मैंने इस पे बेस आपको एक क्वेश्चन कराया था, ठीक है। यदि आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ integral की प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहाँ ये क्वेश्चन मिल जाएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी, आप वहाँ से भी जा सकते हैं। मैंने इससे रिलेटेड ही एक क्वेश्चन कराया था। क्वेश्चन मैं आपको बता देती हूँ क्या था। देखो क्वेश्चन ये था, एक्स प्लस वन ई की power x upon cos square x e की पावर एक्स, ठीक है। इसे इंटीग्रेट करना था, ये मैंने आपको समझाया था, तो integral की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। इसमें यहाँ पर हमने x ई की पावर x को t माना था, ठीक है, और फिर यहाँ लिखा था differentiate, तो मैंने इसको किस तरह से differentiate करा, उसी फॉर्मूले से करा जो मैंने अभी आपको बताया है, ठीक है, और किस तरह से समझाया, ये पूरी चीज़ मैंने आपको समझा चुकी हूँ पहले, ठीक है। वही चीज़ integral की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, प्लीज़ देख लीजिएगा। यदि आप अच्छे से समझना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स प्लीज़ देख लीजिएगा। तो आ, और आपके कंसेप्ट इस तरह के और भी क्लियर होंगे, ठीक है। इस पे वैसे क्वेश्चन देख लोगे तो अच्छा लगेगा, कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो चीज़ समझ आई स्टूडेंट्स, मैं क्या समझाना चाहती थी। प्लीज़ ऐसी गलतियां मत करना स्टूडेंट्स, ये वाली गलती बहुत ज़्यादा करते हैं, ऐसी मत करना स्टूडेंट्स, मैं बार बार बोल रही हूँ, ठीक है। याद रखिएगा, इस तरह से differentiate करना होता है हमें। ये चीज़ें हमारी integral वाले जब पढ़ते हैं चैप्टर तभी यूज़ आती हैं, ठीक है। वही हमने मानना होता है ना इस, इस तरह से, इसको टी लेट किया फिर हम डिफरेंट इंटीग्रेशन करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से स्टूडेंट्स यहाँ हमने इसको सॉल्व करके क्या आ गया हमारा four x cube d x is equal to d t, ठीक है। अब हमारा इंटीग्रेशन में सॉल्व करना है हमें इंटीग्रेशन, तो यहाँ पर आप वैल्यू रख देंगे, ठीक है। तो देखो अब हम इंटीग्रेशन सॉल्व कर लेते हैं अपना। इंटीग्रेशन आपको क्या दिया था, एक्स क्यूब साइन एक्स की power four plus one d x, ठीक है। आपने यहाँ एक्स की पावर फोर प्लस वन को क्या माना था, टी माना था, और यहाँ से आपका क्या आ गया था कि four x cube d x is equal to d t. तो लिख लीजिए four x cube d x is equal to d t आ गया था, ठीक है। तो यहाँ से एक्स क्यूब डी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, डी टी बाय फोर, ठीक है। तो एक्स क्यूब डी एक्स की जगह आप रख दीजिए d t by four, d t by four, ठीक है। इंटीग्रेशन साइन एक्स की पावर फोर प्लस वन का आपने टी माना है तो यहाँ आ जाएगा साइन टी, ठीक है, इक्वल टू साइन टी का स्टूडेंट्स क्या होता है इंटीग्रेशन, मैं आपको फॉर्मूलाज पहले बता चुकी हूँ, माइनस कॉस टी, ठीक है। So minus cos t by four चल ही रहा है, plus constant of integration c. अब टी की वैल्यू रख दीजिए, minus one by four cos t की वैल्यू क्या है, एक्स की power four plus one, x की power four plus one plus constant of integration c. Integration देखा कितना इजी था, फटाक से सॉल्व हो गया, कितना जल्दी सॉल्व हुआ। बट जो चीज़ मैंने आपको यहाँ समझानी थी वो चीज़ मुझे बहुत मन कर रहा था काफ़ी टाइम से, मैं चाहती थी कि स्टूडेंट्स को ये चीज़ें पता लगे, इसलिए मैंने आपको समझाई। इंटीग्रेशन तो ईजी था, इजीली सॉल्व हो गया, बट ये जो मैंने यहाँ चीज़ समझाई वो याद रखिएगा स्टूडेंट्स, ऐसी गलतियाँ मत करिएगा, ठीक है students. So thank you students, welcome to my YouTube channel. आपका हमेशा स्वागत है मेरे चैनल पर। इसी तरह से लेक्चर्स लेते जाइए, अपने कंसेप्ट क्लियर करते रहिए। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और integral के क्वेश्चंस के साथ।